Hello students, today I would like to teach you figure of speech. आज मैं आपको Figure of Speech बताऊंगा, जिसे हिंदी में आप अलंकार भी कहते हैं। छात्रों और छात्राओं, Figure of Speech poem के लिए बहुत ज़रूरी होता है। जब आप उसका एक्सप्लेनेशन लिखते हैं तो आपको Figure of Speech अगर उन पंक्तियों में आया होता है तो आपको वहाँ पे वो बताना पड़ता है, जिससे आपको अंक अच्छे मिलते हैं। चलिए तो फिर आज शुरू करते हैं Figure of Speech को। सब सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Figure of Speech की परिभाषा क्या है। A figure of speech is a departure of a figure of speech is a departure from the ordinary form of expression in order to produce greater effect. जब poem को सिंपल से आउटरेजियस बनाना होता है, सिंपल से स्पेशल बनाना होता है, ठीक है, तो वहाँ पे हम Figure of Speech का यूज़ करते हैं। हम जब किसी poem के poem में वर्ड को डाल करके या वर्ड डाल करके उसका अगर सेंस को चेंज करके हम जब उसमें एक्सटेसी यानी कि आनंद प्राप्त करते हैं, हम उसे और अच्छा बनाते हैं, ठीक है, तो उसको Figure of Speech कहा जाता है। Figure of speech belongs to many types. First type is simile. What is simile? In simile a comparison is made between two objects on at least one common point. Simile में किसी दो वस्तुओं की कंपैरिजन किया जाता है, तुलना किया जाता है, लेकिन वो दोनों थिंग्स या ऑब्जेक्ट या दोनों वस्तुएं एक ही कैटेगरी की होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि एक छः फीट लंबे व्यक्ति की तुलना आप एक तीन फीट लंबे व्यक्ति से करें, तो सिमिली में इस प्रकार का कंपैरिजन नहीं किया जाता है। Comparison has been made but between two similar things, two equal things, and there should be one point of comparison. एक कोई पॉइंट होना चाहिए, एक कोई बिंदु होना चाहिए, कॉमन पॉइंट होना चाहिए कंपैरिजन का। चलिए एग्जांपल से चीज़ें स्पष्ट हो जाती हैं। एग्जांपल ले लेते हैं। My love is like a red rose, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड आपका आया है लाइक, ठीक ना, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वर्ड आपका आया है लाइक। अब ये जो आपका वर्ड लाइक है, ठीक है, तो लाइक आया है। दूसरे में देखिए एज आया है, it ड्रॉपेथ एज आया है। थर्ड में आपका क्या सो आया है। तो लाइक, एज और सो अगर आता है कहीं पे तो वहाँ पे हम सिमिली मान लेते हैं। लिखा है my love is like a red rose, मेरा प्यार एक लाल गुलाब की तरह है। अब देखिए यहाँ पे पॉइंट ऑफ कंपैरिजन क्या है, गुलाब की जो लाल रंग होती है वो किसका प्रतीक होती है, वो विगरस का प्रतीक होता है, वो लव का ये प्रतीक होता है और वो एनानिमिटी का प्रतीक होता है। तो यहाँ पे पॉइंट ऑफ कंपैरिजन ये है। सेकंड क्या है, it droppeth as gentle rain from heaven, वो ऐसे गिरता है जैसे आकाश से बारिश गिरती है। तो यहाँ भी आपका एक कंपैरिजन है, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट ऑफ कंपैरिजन क्या है, गिरना है। थर्ड में है so shines a good deed in a not word, ठीक है। यहाँ पे देखिए एस ओ जो आपका सो आया है, सो आया है, और यहाँ पे देखिए गुड डीड की तुलना नॉट वर्ड से की जा रही है। तो यहाँ आपका क्या हो गया, यहाँ भी आपका सिमली रहेगा। अब आते हैं अगले अलंकार पे। अगला आपका है metopher. metopher क्या है? A metaphor is an implied simile. In, in it mentioned two things in mentioned two things are compared without using comparison word. Metaphor आपका क्या होता है, ये इम्प्लाइड सिमिली होता है। यहाँ पे एक तरह से तुलना होती भी है और नहीं भी होती है, ठीक है। metopher में आपका कंपैरिजन वर्ड्स का यूज़ नहीं किया जाता। जैसे सिमिली में लाइक, एज, सो का यूज़ होता था, तो यहाँ पे ऐसा कुछ इसमें नहीं किया जाता है, लाइक, एज, सो का यूज़ नहीं किया जाता है। अब आप एग्जाम्पल में देख लीजिए, life is but a walking shadow. अब यहाँ कह रहा है कि लाइफ is shadow, life ही क्या है, परछाई है। अगर यहाँ पे होता life is like a shadow तो यहाँ पे सिमिली हो जाता, लेकिन यहाँ लिखा है life is but a walking shadow, यहाँ लाइफ को ही शेडो बना दिया गया है, ठीक है। यानी यहाँ पे तुलना का स्कोप कम है, एक व्यक्ति को दूसरा व्यक्ति, एक, एक वस्तु को दूसरी वस्तु यहाँ पे मान ली गई है, तुलना यहाँ पे बहुत नाम मात्र की की गई है, ठीक है, ठीक है। उपमेय को ही यहाँ पे उपमा, उपमान मान लिया जा रहा है, दोनों वस्तुओं को एक कर दिया जा रहा है, ठीक है। दूसरा क्या है, love is spice of life, ठीक है। लव क्या है, जीवन का मसाला है। और कोरल लिप एडमायर्स, मूंगे जैसा लाल होठ। She is the, she is the puller if of state, ठीक है, वो क्या है स्टेट की, ठीक है, पुलर है। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, पर्सनिफिकेशन पे आते हैं। लिखा हुआ है in personification we give intelligence and personality to and to inanimated things और लाइफलेस थिंग्स। पर्सनिफिकेशन में क्या होता है कि हम जब किसी निर्जीव चीज़ की तुलना, ठीक है, किसी निर्जीव वस्तु की तुलना हम सजीव वस्तु जैसे करने लगते हैं, यानी लाइफलेस थिंग्स की तुलना हम लाइव वस्तुओं जैसे कर दें तो वहाँ पे पर्सनिफिकेशन होता है। जैसे एग्जांपल क्या है, लव इज़ ब्लाइंड, प्यार अंधा होता है। अब अंधा तो आदमी होता है, एक निर्जीव वस्तु क्या अंधी हो सकती है जबकि उसकी आंखें ही नहीं है। अब आप कहें कि सोना गोल्ड अंधा होता है, तो गोल्ड के पास तो आंखें हैं ही नहीं, लेकिन यहाँ पे क्या किया गया, लव को एज ए पर्सन शो किया गया है, उसको पर्सनालिटी की तरह दिखाया गया है, ठीक है। दूसरा क्या है, anxiety is sitting on her face, चिंता उसके सर, उसके चेहरे पे बैठी थी, ठीक है। चिंता क्या है, एक भाव है, तो यहाँ पे एंग्जाइटी को क्या बना दिया गया है, एक पर्सन की भांति दिखाने का प्रयास किया गया है। A lie has no legs, झूठ के कोई पैर नहीं होते।
ठीक है, यहाँ भी वही काम किया गया है। Experience is a best, is the best teacher. Experience क्या है? बेस्ट टीचर है, यानी एक्सपीरियंस को यहाँ पे as a teacher, as a person show किया गया है। तो जब लाइफलेस थिंग्स को एज अ पर्सन शो किया जाएगा और या as a life, lifeful thing के साथ शो किया जाएगा तो वहाँ पे पर्सनिफिकेशन आपका होता है। अब अगला है आपका apostrophe. An apostrophe is a direct address to the dead, to the absent और टू अ पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट और आइडिया। अपोस्ट्रोफी क्या है? ये डायरेक्ट आपका संबोधन है, डायरेक्ट एड्रेस है। किसको? मरे व्यक्ति को या गायब व्यक्ति को, ठीक है, या किसी आइडिया को ही हम अगर पर्सनिफाइड कर दें, किसी विचार को हम व्यक्ति का रूप दे दें, तो ये आपका अपोस्ट्रोफी होता है। एग्जाम्पल देख लें, चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। ओ वर्ल्ड ओ लाइफ, यहाँ वर्ल्ड को और लाइफ को पुकारा जा रहा है, उनको संबोधन यानी उनको एड्रेस किया जा रहा है। तो ये क्या है आपके लाइफलेस थिंग्स हैं। वर्ल्ड, लाइफ, ये कोई सजीव चीज़ तो है नहीं, ठीक है, यानी सामने आपके प्रेजेंट नहीं, फिर भी आप उसको बुला रहे हैं, ठीक है। वर्ल्ड तो आपका सजीव तो है ही, लाइफ भी आपका सजीव है। Frailty thy name is woman, कोमलता तुम्हारा नाम औरत है। कोमलता क्या है? एक भावना है, ठीक है, ये आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। इसको क्या किया जा रहा है? <clears throat> इसको डायरेक्ट एड्रेस किया जा रहा है, डायरेक्ट इसको बुलाया जा रहा है, संबोधित, संबोधन किया जा रहा है। थर्ड आप एग्जांपल देख लें, O grave where is thy victory. Grave मतलब कब्र होता है, अब यहाँ मुर्दों को पुकारा जा रहा है, कब्र को पुकारा जा रहा है। उसके बाद आपका आता है hyperbole. In hyperbole things are represented as greater और lesser, better और worse than really they are. Hyperbole में चीज़ों को बहुत बड़ा या बहुत छोटा दिखाया जाता है, बुरा या अच्छा दिखाया जाएगा, जिसकी तुलना में वास्तव में वह कैसी हैं। जो वो वास्तव में होती हैं उनसे कहीं अधिक बढ़ा चढ़ा करके उनको दिखाया जाता है। तो इस प्रकार का Figure of Speech Hyperbole या अलंकार Hyperbole कहलाता है। जैसे river of bloods flowed in the battle, लड़ाई में खून की नदियाँ, नदियाँ तो पानी की बहती हैं, खून की नदियाँ तो बहती नहीं हैं। तो यहाँ पे चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के प्रेजेंट किया जा रहा है, उनको एग्जाजरेट किया जा रहा है, उनको ग्रेटर या लेसर रिप्रेजेंट किया जा रहा है। दूसरा एग्जाम्पल देखें, Belinda smiled and all the world was gay, ये मतलब प्रसन्न होना। बेलिंडा मुस्कुराई और पूरा संसार हैप्पी हो गया। ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक लड़की के मुस्कुराने से पूरा संसार मुस्कुराने लगे। तो यहाँ पे भी चीज़ों को, चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के रिप्रेजेंट किया जा रहा है।
तीसरा एग्जाम्पल है the waves rolled mountain high, जो लहरें थीं वो पर्वतों से भी ऊंची उठ गईं। नॉर्मली ऐसा पॉसिबल नहीं है कि कोई लहर पहाड़ों से भी ऊंची उठ जाए। तो यहाँ भी चीज़ों को बहुत ही एग्जैजरेट करके बोला जा रहा है। अब आते हैं Oxymoron पे। In this contradictory quality are predicted at once of the same things. कह रहे हैं कि विरोधाभासी चीज़ों को एक ही प्रकार की तुलना इसमें की जाती है। दो एक दूसरे के विपरीत उल्टी चीज़ों को एक बताया जाता है। जैसे एग्जांपल देखें, having nothing he has all, कुछ ना होते हुए उसके पास सब कुछ था। अभी तो उल्टी बात हो गई, प्योर विरोधाभास की चीज़ें हैं यहाँ पे। अगर उसके, उसके पास अगर कुछ नहीं तो उसके पास सब कुछ कैसे हो सकता है। दूसरा है it is an open secret, यह खुला हुआ रहस्य है। अब सीक्रेट तो सीक्रेट होता है, पासवर्ड तो पासवर्ड होता है, वो ओपन तो हो नहीं सकता। ठीक है, तो दो विरोधाभास वाले शब्द एक जगह आते हैं इसमें, ध्यान दीजिएगा। ओपन सीक्रेट एक पास आ गया, having nothing he has all. Third आपका क्या है, love gives a pleasing pain. देखिए प्लीजिंग पेन देख लीजिए, आनंददायक, क्या आनंददायक, आनंददायक दर्द। अब दर्द तो दर्द होता है, पेन तो पेन होता है, उसमें आनंद कहाँ होता है। आप दर्द के मारे चिल्ला रहे हो तो आप आनंद लेंगे, ठीक है। तो love gives a pleasing pain, प्रेम दर्द पूर्वक आनंद देता है। तो यहाँ भी आपका Oxymoron है। अब एक लास्ट आपको बच रहा है onomatopoeia. In this sound of words is made to suggest और इको द सेंस. यहाँ पे शब्दों के इको के माध्यम से, उनके साउंड के माध्यम से किसी चीज़ को सजेस्ट किया जाता है या बताया जाता है। ठीक है, अब एग्जाम्पल देख लीजिए, आपको स्पष्ट चीज़ें हो जाएंगी। I babble on the pebble. अब बैबल का साउंड देखिए और पेबल का साउंड देखिए, एक ही जैसा है। शब्दों की ध्वनियाँ क्या हैं, एक जैसी हैं, तो आपसे कुछ, कुछ सजेस्ट करने का प्रयास किया जा रहा है। मैं कंकड़ पे चल रहा था, इसका मतलब ये हुआ। सेकंड है आपका I heard the water lapping on the crack. ठीक है, वाटर देखिए आप, मैं क्या कह रहा मैं, मैंने सुना पानी को क्रैक पे लैपिंग करते हुए। तो यहाँ पे साउंड के माध्यम से चीज़ों में जान डालने का प्रयास किया जा रहा है, चीज़ों को थोड़ा सा और बेहतर बनाने का प्रयास किया जा रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको Figure of Speech ख़त्म होता है। मेन रूप से यही Figure of Speech है, कुछ बाद में कुछ और Figure of Speech जोड़े गए हैं, लेकिन वो हाई लेवल की चीज़ें हैं। ठीक है, वो ग्रेजुएशन लेवल की चीज़ें हैं, इंटरमीडिएट लेवल पे उनका यूज़ नहीं होता है। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और वीडियो को पूरा पूरा देखें, वीडियो को शेयर भी करें, और कोई चीज़ अगर ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बता भी सकते हैं। स्वस्थ रहें, खुश रहें।
मास्क का यूज़ करें, हैंड वॉश से बराबर हाथ धोते रहें, सैनिटाइज़र का यूज़ करते रहें, कोरोना से बचे रहें। बहुत आवश्यक ना हो तो घर से बाहर ना निकलें। जय हिंद, जय भारत।